Hi, welcome back to this channel. आज मैं फिर से लेके आई हूँ एक सिजेरियन से रिलेटेड टॉपिक जो मेरे पास आप लोगों के बहुत से कमेंट्स आते हैं कि सिजेरियन डिलीवरी के बाद आप कब से झुकना स्टार्ट कर सकते हो, या सिजेरियन डिलीवरी हुई है तो उसके बाद आप घर का काम कब से स्टार्ट कर सकते हो कि झाड़ू पोछा ये सब करना, क्योंकि ये इन सब कामों में हमें थोड़ा झुकना पड़ता है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो, और वीडियो अगर आपको मेरे अच्छे लगते हैं तो इस चैनल को लाइक ज़रूर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो अब ये होता है कि सिजेरियन डिलीवरी के बाद बहुत से एक तो ना डाउट पहले से ही मन में रहते हैं डिलीवरी होने से पहले कि अगर सिजेरियन डिलीवरी होगी तो ऐसा होगा ऐसा होगा, या बहुत सारे हमने मतलब शुरू से यही रहा है कि हमने अपने घर में सुनते भी हैं कि हाँ ऑपरेशन होने वाला है या operation se delivery हुई है या बड़ा ऑपरेशन हुआ है तो शरीर ऐसा ख़राब हो जाता है कि ये सब दिक्कतें होने लगती है, कॉम्प्लिकेशंस बहुत हो जाते हैं कि उसके बाद आपको ये काम नहीं करना है, कमर में दर्द हमेशा बना रहता है। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं सिजेरियन डिलीवरी को लेकर के जो लोगों के मन में पहले से ही डर बैठा होता है। तो अब आते हैं हमारा मेन टॉपिक जो है कि सिजेरियन डिलीवरी के बाद आप झुकना कब से स्टार्ट कर सकते हो। तो डिलीवरी के बाद जैसे जो फर्स्ट वीक होता है उस टाइम तो वैसे भी आप कंप्लीट बेड रेस्ट पे होते हो, क्योंकि उस टाइम तक टांकों में बहुत दर्द होता है और थोड़ी बहुत एक्टिविटीज़ जो होती हैं हमारी कि वॉशरूम जाना, खाना खिलाना, खाना खाना, बेबी को फीड कराना, बस यही हो पाती हैं। उसके बाद से क्या होता है कि आठ दस दिन बाद या बारह से पंद्रह दिन बाद होता है कि टांकों का दर्द कम्प्लीटली चला जाता है। तब होता है कि हम थोड़ी बहुत जो एक्टिविटीज़ हैं अपनी स्टार्ट कर देते हैं कि यानी को यानी कि जो बच्चे से रिलेटेड थोड़े बहुत काम होते हैं वो हम धीरे धीरे खुद से करना स्टार्ट कर सकते हैं उस टाइम पे और कर भी देते हैं। तो ये होता है कि उस टाइम पे हमें नहीं ध्यान में रहता कि काम करते करते हम कभी झुक भी जाते हैं। तो झुकने के बाद हमें ध्यान आता है कि यार मैं तो झुक गई थी, अब कोई दिक्कत ना हो जाए, ये टाँकों में दर्द हो रहा है, क्या मेरे झुकने की वजह से तो नहीं हो रहा है। ऐसा सबके साथ होता है, मेरे साथ भी हुआ है। तो होता है कि उस उस टाइम तक दस से पंद्रह दिन के बाद से आप थोड़ा बहुत झुक सकते हो, मतलब डीप बेंडिंग नहीं, थोड़ा बहुत आप झुक सकते हो। जैसे कि बेड से कोई सामान उठाना है आपको तो आपको वो थोड़ा सा हमें झुकना पड़ता है खड़े होकर के कि बेड से कुछ सामान उठाना है, टेबल से कुछ सामान उठाना है, या घर हम किचन में हैं तो थोड़ा बहुत झुकना पड़ता है और थोड़ा बहुत आप झुक सकते हो। जो डीप बेंडिंग होती है यानी कि खड़े होकर कंप्लीट नीचे झुक जाना, वो अलाउ नहीं होती है जब तक आपके टांके कंप्लीटली डिसॉल्व नहीं होते हैं। क्योंकि जब हम डीप बेंडिंग करते हैं ना, जब हम पूरी तरह से झुक जाते हैं खड़े होकर के नीचे से, अगर हम फ्लोर से या ज़मीन से हम खड़े होकर के नीचे से ज़मीन से कुछ सामान उठाने लगते हैं, उस तरह की बेंडिंग, उस तरह का झुकना अलाउ नहीं होता है। उसमें क्या होता है ना, जब हम पूरी तरह से झुकते हैं तो हमारे टांकों के आसपास की जो स्किन है वो स्ट्रेच होती है जब हम झुक करके खड़े होते हैं। तो उस टाइम पे होता है कि अगर टांके कच्चे हैं, डिज़ोल्व नहीं हुए हैं, तो हो सकता है कि टांके टूट जाएं या टांके खुल जाएं, या होता है कभी खिंचाव आ जाता है तो टांकों से खून आने लगे। इसलिए अवॉइड करने को बोला जाता है कि to be on a safer side. जो डीप बेंडिंग है वो आपको जब टांके पूरी तरह से आपके ठीक हो जाएं, डिज़ोल्व हो जाए, तब आपको करनी है। क्योंकि जो मेरे साथ हुआ था कि जैसे मैंने अपना एक्सपीरियंस ऑलरेडी शेयर किया है एक वीडियो में कि डिलीवरी के बाद मेरा एक टांका खुल गया था एक महीने बाद। तो वो जो आ, मुझे जो लगता है वो ये था कि शायद मेरी डीप बेंडिंग की वजह से ही हो गया था, क्योंकि कुछ एक्टिविटीज़ मैंने उस टाइम पे ऐसी की थी जिस वजह से मुझे डाउट हुआ कि हाँ इसी वजह से ऐसा हुआ है कि एक महीने बाद एक टांका मेरा खुल गया था, साइड में एक होल हो गया था। तो वो आप वीडियो जाके चेक कर सकते हो। तो मुझे जो डॉक्टर ने जो इसका रीज़न बताया वो भी यही बताया कि शायद ये हो सकता है कि आप थोड़ा बहुत काम करने लग गए हो, इस वजह से खिंचाव आ गया, टांका खुल गया। तो ये होता है कि झुकना आप तभी स्टार्ट करो जब आपके टांके थोड़ा बहुत आप झुक सकते हो, जब आपके tanko में बिल्कुल दर्द नहीं है, किसी तरह का कोई डिस्चार्ज नहीं है। 10 से 15 दिन के बाद आप थोड़ा बहुत झुकना शुरू कर सकते हो, क्योंकि ये होता है कि हमें ना 10-15 दिन के बाद जब रेस्ट हो जाता है हमारा, इतना हमारे tanko me dard चला गया है, तो उसके बाद डॉक्टर भी यही रिकमेंड करते हैं कि आप धीरे-धीरे अपनी जो रूटीन एक्टिविटीज़ हैं उस पर आना आप शुरू करो। एकदम से भी नहीं कि होता है कि हाँ 15 दिन हो गए हैं, टांके बिल्कुल ठीक हो गए, कोई दर्द नहीं है, तो सारा घर संभाल लो पहले की तरह। क्योंकि हमें भी जल्दी रहती है कि अगर हम सेकंड बेबी है तो हमें भी जल्दी रहती है कि हमारा फर्स्ट बेबी भी हम पे डिपेंडेंट होता है, तो इसलिए हम जल्दी से जल्दी बस खड़े होना चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी हम फिर से सब संभाल लें। तो थोड़ा अपनी बॉडी को टाइम दीजिए कि 10 से 15 दिन के बाद भी थोड़ा-थोड़ा आप धीरे-धीरे शुरू कीजिए रूटीन लाइफ में आने का, क्योंकि एकदम से अगर आप अपनी बॉडी को स्ट्रेस डालोगे कि हाँ सब आपको काम पहले जैसा फिर से करना है, तो फिर कोई ना कोई दिक्कत होने के चांस बढ़ जाते हैं। और कभी ये होता है कि हम झुक जाते हैं और उसके बाद हमें फील होता है कि टांकों पे किसी तरह का कोई खिंचाव महसूस हो रहा है। तो अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आप कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ कर रहे हो कि घर का काम कर रहे हो, या जब हम किचन में काम करते हैं तो ऊपर से कुछ सामान उठाना, नीचे से झुक करके कुछ सामान उठाना, तो होता है जब हम ऊपर से कुछ सामान उठाते हैं तो हमारा हम ऐसे बॉडी स्ट्रेच भी करते हैं, और ये भी होता है अगर हम सामान उठा रहे हैं तो उसका थोड़ा बहुत वेट भी होता है। तो आपको अगर लग रहा है किसी तरह का कोई खिंचाव ऐसी एक्टिविटीज़ के बाद, घर के काम के बाद, तो एक तो आपको स्टिचेस चेक करने हैं कि किसी तरह का कोई डिस्चार्ज तो नहीं है, कहीं से कोई टांका तो नहीं खुल रहा है। हमें नहीं इतना नहीं क्लियर दिखाई देता है, आप अपने पार्टनर को बोल सकते हो चेक करने के लिए, घर में कोई और मेंबर है उनको बोल सकते हो स्टिचेस आपके चेक करने के लिए। अगर आपको फिर भी डाउट है तो आप एक बार जाके डॉक्टर से बात कर सकते हो कि मैं ये सब घर का काम करना स्टार्ट किया है तो उसके बाद मुझे खिंचाव महसूस होता है, तो ऐसा तो नहीं कि टांके कच्चे हैं, गीले हैं, तो बार बार खिंचाव अगर महसूस होता है तो कोई दिक्कत ना हो जाए। तो इन सब बातों का आपको ध्यान रखना है। इसलिए काम कितनी जल्दी मत कीजिए कि हाँ आपको पहले की तरह सब संभाल लेना है, थोड़ा टाइम अपने लिए निकालिए। हो सकता है कि आपके घर में मतलब ऐसा कोई नहीं है मेंबर जो आपकी हेल्प कर सके, तो आपको ये सब काम करने हैं। बिल्कुल धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा काम कीजिए, ऐसा नहीं कि एक ही स्ट्रेच में आपको सब काम करना है। अगर आपके पास कोई हेल्प नहीं है तो आप थोड़ी थोड़ी देर काम कीजिए, फिर थोड़ा रेस्ट कर लो, फिर थोड़ा सा काम करो, फिर बैठ जाओ। जितना ज़रूरी है बस उतना ही काम कीजिए।
एक महीने तक। ऐसा नहीं है कि हाँ बाकी जो घर है एक महीने बाद भी आप उसको सेट कर सकते हो। जो भी सामान आपको लग रहा है यहाँ बिखरा रहता है कि आपको ही सब करना है, सब काम संभालना है, वो एक से डेढ़ महीने बाद भी हो सकता है। क्योंकि अगर आप स्टार्टिंग में ये सब करने लग जाओगे ना कि और कोई हेल्प नहीं है मेरे पास तो मुझे ही सब करना है, तो इतना स्ट्रेस अगर आप लोगे तो ये ना हो कि कुछ और प्रॉब्लम हो जाए और आपका रिकवरी टाइम और बढ़ जाए। तो इससे बेटर यही है कि जितना टाइम आपको शुरू में चाहिए रिकवरी के लिए, एक से डेढ़ महीना, उतना टाइम आप अपनी बॉडी को दो। सो होप ये वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल है। जो भी डाउट था आपके मन में जिसको लेकर के आपने इस वीडियो पे क्लिक किया है, वो डाउट आपका क्लियर हुआ है। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइए। Thank you for watching Indian Mom's Nest.